Hi iPhone XR users, Apple ने आपके लिए एक नया अपडेट रोल आउट किया है। मैं आपको बताऊंगा इस अपडेट में क्या खास चीज़ें नई आई हैं और आपको इस अपडेट को इंस्टॉल करना चाहिए या नहीं। ये मेरा iPhone XR है जो मैंने आई आईफोन 14 प्रो में कन्वर्ट कर रखा है। आप इसको चेकआउट कर सकते हो, पर्पल वेरिएंट आईफोन 14 प्रो वाला। कैमरास भी देख लो एक बार, लेकिन ये फ़ोन XR है वो मैं आपको अभी सेटिंग्स में चलकर दिखाऊंगा। सो, चलते हैं अपनी सेटिंग्स में, आईफोन के अबाउट सेक्शन में। तो आप देखो सेटिंग्स में जाकर this my iPhone XR is running on iOS 16.6 official stable update. So settings में एक बार गौर कर लो, बार बार ना बोलना कि ये कोई और फ़ोन है। ओके, सो सबसे पहली चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो गया कि 16.6.1 मैंने इंस्टॉल कर लिया है और इस अपडेट में क्या खास है वो बताऊँगा। सो, सबसे पहले कुछ कंपैरिजन करते हैं। जो इस अपडेट का जो बिल्ड नंबर है वो है टू ज़ीरो जी एट वन नए अपडेट का। पुराने अपडेट का जो बिल्ड नंबर था वो है two zero G seven five. So दोस्तों, सबसे पहली चीज़ें, काफ़ी लोग वॉलपेपर्स के बारे में पूछते हैं। अगर आपको वॉलपेपर चाहिए ये वाला डाउनलोड कर सकते हो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं लिंक मिलता तो आपको एप्लीकेशन देखने को मिलेगी वॉलपेपर सेंट्रल, वो ऐप डाउनलोड कर लेना, उसमें काफ़ी शानदार वाले वॉलपेपर्स हैं। सो 16.6 से मैंने इसको इंस्टॉल किया है, तो इसका मुझे जो साइज़ है ना वो 200 MB के आसपास है और आप उसे मोबाइल डेटा के ऊपर डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर आप इसका साइज़ चेक कर सकते हो 166.4 MB। Okay, सो आप मोबाइल डेटा के ऊपर भी बड़े आराम से इंस्टॉल कर लोगे। और उसके साथ में आ, इसका जो आईफोन की स्टोरेज है ना वो कैलकुलेट करते हैं। अवेलेबल स्पेस 53.5 GB थी और अब अवेलेबल चेक करते हैं, बिकॉज़ काफ़ी लोगों का सवाल होता है कि मेरे पास स्टोरेज अवेलेबल नहीं है, सो अपडेट करने के बाद स्टोरेज ऑक्यूपाई होगी या फिर फ्री होगी। सो हाँ, मैं आपको इसीलिए क्लियर करवाता हूँ क्योंकि अगर आपकी स्पेस ऑक्यूपाई हो रही है तो आप ना इंस्टॉल करो अगर आपके पास स्टोरेज ही नहीं है। अगर फ्री हो रही है तो किसी न किसी तरीके से थोड़ी सी स्टोरेज फ्री करके अपडेट जितनी तो उसको इंस्टॉल कर लो और उसके बाद में थोड़ी और स्टोरेज मिल जाएगी। काफ़ी लोगों का स्टोरेज जो है तंगी चल रही होती है। सो आईफोन की स्टोरेज के केस में अगर हम अब बात करें, पहले 53 डॉट कितनी अवेलेबल थी, 53.5 GB और अब जो है 52.89 GB हो गई है। सो इस अपडेट में आपके केस में स्टोरेज स्पेस फ्री हो सकती है। मेरे केस में क्यों नहीं है, क्योंकि मैंने जस्ट अभी कल ही इस फ़ोन को डाउनग्रेड किया और मेरे फ़ोन में कुछ नहीं था, मतलब literally no anything, nothing available. Okay, so यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो मॉडम फर्मवेयर जो है five zero O three, five O three dot O one है। पहले मॉडम फर्मवेयर सेम था, मॉडम फर्मवेयर चेंज नहीं हुआ है, इसका मतलब नेटवर्क के रिगार्डिंग कोई चेंजेस नहीं होंगे। अगर होंगे तो आपको फुल रिव्यू में आपको मैं वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। सो, दोस्तों, एप्पल ने इस अपडेट को रोल आउट क्यों किया है, शेयर क्यों किया है? So basically the thing is, Apple का नया अपडेट iOS 17 आप जानते हो 12 सितंबर एप्पल इंट्रोड्यूस करने वाला है आईफोन 15 को, और उसी के साथ सब नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करेगा एप्पल, जैसे कि iOS को भी। सो, एप्पल ने अपने नए अपडेट के लिए प्लेटफॉर्म रेडी किया है पुराने अपडेट से। मतलब जब नया अपडेट आएगा तो पुराना अपडेट उसको हंस के स्वीकार करेगा, उसके लिए एक तरह से प्लेटफॉर्म बना कर रखेगा। वो चीज़ सेम एप्पल ने की है। और मतलब iOS 17 आ रहा है और iOS 16 अपना पैकिंग कर रहा है। सो, ये पैकिंग एप्पल ने नए अपडेट के द्वारा की है। और लास्ट में मैं आपको कवर करना चाहूँगा, एप्पल ने एक फिक्स किया है जो वॉलपेपर्स के रिगार्डिंग था। काफ़ी लोगों की कंप्लेंट थी कि मेरा जो फ़ोन है वो लॉक स्क्रीन में ब्लैक वॉलपेपर शो करता है। सो, इस चीज़ को फिक्स किया गया है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो, जब भी मैं होम स्क्रीन से नोटिफिकेशन पैनल में जा रहा हूँ, मेरी जो आ, वो स्पॉटलाइट सर्च है वो एक्टिवेट हो रही है। I believe मैं लॉन्ग स्वाइप करता हूँ, that's why ऐसा हो रहा है। I don't know why, लेकिन अभी नहीं हो रहा, पहले हो रहा था, लेकिन आपके सामने ही है। सो एनीवे हो, हो सकता है कोई बग हो जो iOS 16.6.1 में आया हो, लेकिन आफ्टर लॉन्ग रिव्यू मैं आपको तभी बता सकूँगा। अभी तो मैंने जस्ट इंस्टॉल किया है तो मैंने आपको दिखाया what's new in this update. So ऐसा वैसा कोई नया फीचर तो नहीं आया है, लेकिन जस्ट सिक्योरिटी अपडेट है और एप्पल ने सभी को इंस्टॉल करने के लिए बोला है। सो, आप इंस्टॉल कर सकते हो बड़े आराम से, सिंपल आपको जस्ट मैंने बता दिया है। अगर आपको शो नहीं हो रहा तो आप वीडियो देख सकते हो, मैंने वो भी अपलोड की हुई है, how to download iOS 16.6.1 और update not showing. So this was the video. आप XR यूज़र्स इसको इंस्टॉल कर लो जल्दी से, कुछ खराबी तो नहीं मुझे लग रही इस अपडेट में। अगर आपको वेट करना है तो, तो आप पॉजिटिव साइड हो। So this was simple fix. Hope you guys find this method helpful. आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching, thank you so much.